जब भी हमारे सामने उत्तर प्रदेश पुलिस का नाम आता है तो हमें तमाम ऐसे मामले याद आते हैं जब या तो कहीं ना कहीं खाकी वर्दी को शर्मसार किया जाता रहता है या कहीं ना कहीं कुछ ऐसे मामले सामने निकल कर आते हैं जिससे पुलिस वालों की एक अलग छवि सामने निकल कर आती है। लेकिन इन्हीं सब के बीच में अगर बात करें तो कुछ ऐसे पुलिसकर्मी भी हैं जो पुलिस विभाग की छवि को अच्छा बनाए रखने के लिए कुछ ज़्यादा ही मेहनत करते हैं और निश्चित ही अपने धर्म को और अपने कर्म को बहुत ही ईमानदारी से निभाते हैं। यूपी की अगर बात करें तो यूपी में हाल ही में आपने एक ऐसा मामला सुना होगा जब सीएम योगी ने एक उच्च पुलिस अधिकारी को दरोगा बना दिया। ये तो हुई एक कार्यवाही की बात, लेकिन अब हम जो आपको बात बताने जा रहे हैं ये बात एडिशनल एसपी जब खुद Traffic का सिपाही बन जाए और एक घायल लड़की के लिए Uncle बन जाए तो आपको सुनकर जरूर आश्चर्य होगा। मामला बाराबंकी से जुड़ा हुआ है। बाराबंकी में दो मार्ग दुर्घटनाएं होती हैं जिसमें एक लड़की जिसका नाम पूजा था वो घायल होती है, अस्पताल पहुंचती है। वहीं दूसरा एक मामला पटेल तिराहे पर हुआ जहां पर एक वृद्ध महिला साइकिल से जा रही होती है अपने पति के साथ और वो दुर्घटनाग्रस्त हो जाती है। इसी दौरान बाराबंकी के एडिशनल ASP पूर्णेन्दु सिंह, वैसे तो हम आपको बता दें कि जिनकी फोटो आप देख रहे हैं ये बाराबंकी के एडिशनल ASP पूर्णेन्दु सिंह उत्तरी हैं, जो अपने सख्त व्यवहार, सख्त कार्य शैली के लिए जाने जाते हैं। लेकिन जब ये अस्पताल पहुंचे तो उस दौरान इनके अंदर का कहीं ना कहीं पिता जागृत हो गया। इनके अंदर की खाकी इनको इस चीज के लिए मजबूर कर दी कि इन्हें अपना कर्तव्य निभाना है और कहीं ना कहीं जो दृश्य सामने निकल कर आए वो अत्यंत भावुक कर देने वाले थे। खाकी पहने एडिशनल ASP पूर्णेन्दु सिंह का दिल पसीज गया और उन्होंने उस घायल बेटी से कहा, डरो नहीं बेटा, मैं तुम्हारा Uncle ही हूं, और उसे गोद में उठाकर उसका इलाज कराने लगे। आइए देखते हैं पूरी खबर, क्या है मामला और कैसे एडिशनल ASP बाराबंकी पूर्णेन्दु सिंह एक लड़की के लिए Uncle ji बन गए और कैसे Traffic सिपाही बन गए। बाराबंकी में आज लोगों ने ASP पूर्णेन्दु सिंह का Uncle रूप भी देखा। अपराधियों के लिए बेहद सख्त माने जाने वाले बाराबंकी के ASP नॉर्थ पूर्णेन्दु सिंह ने मानवता की अनोखी मिसाल पेश की। दरअसल बाराबंकी में दो अलग-अलग सड़क हादसे हुए। पहले हादसे में आलापुर में पूजा नाम की एक लड़की को रोडवेज बस ने टक्कर मार दी, जिसमें लड़की बुरी तरह घायल हो गई। जबकि दूसरे हादसे में पटेल तिराहे पर ट्रक की चपेट में साइकिल सवार दंपति आ गए, जिसमें मुन्नी देवी नाम की महिला की मौत भी हो गई, जबकि उनका पति गंभीर रूप से घायल हो गया। ASP पूर्णेन्दु सिंह जब जिला अस्पताल पहुंचे तो वहां उनके अंदर का Uncle ji रूप सामने आ गया। दरअसल वहां उन्होंने आलापुर हादसे में घायल लड़की को बेहद प्यार से गोद में उठाकर इलाज के लिए पहुंचाया। उन्होंने लड़की से कहा कि बेटा, मैं तुम्हारा Uncle हूं। उन्होंने अकेली घायल लड़की को एक पिता की तरह सहारा दिया और उसकी हिम्मत बढ़ाई। ASP के इस रूप की अब चारों तरफ जमकर सराहना हो रही है। वहीं दूसरी तरफ पटेल तिराहे पर ट्रक की चपेट में साइकिल सवार दंपति के आने के बाद रोड पर काफी लंबा जाम लग गया, जिसके बाद ASP पूर्णेन्दु सिंह ने खुद सड़क पर उतरकर कमान संभाली और काफी देर तक सीटी बजा बजाकर Traffic क्लियर कराया। इस दौरान कई दूसरे पुलिसकर्मी भी मौके पर मौजूद थे। ASP ने जिस तरह से यातायात व्यवस्था की कमान खुद संभाली, उससे कहीं ना कहीं रोड के दोनों तरफ लगा लंबा जाम कुछ ही देर में साफ हो गया।